Hello students, welcome again to learn with Timan. तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आपका टेस्ट होगा, तो आज होगा आपका History का क्लास सिक्स का टेस्ट। आपने अच्छे से रिवीजन कर ली होगी और आज आपको पता लग जाएगा कि आपने कितना जो है वो अच्छे से क्लास को समझा और कितने क्वेश्चन आप कर पाते हैं। जिस बच्चे के थर्टी में से थर्टी मार्क्स या ट्वेंटी नाइन मार्क्स जो आते हैं, इसका मतलब उसकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है। तो बड़ी ही ईमानदारी के साथ पेन और कॉपी उठा लीजिए और अपने आंसर जो है वो टिक करते जाइए। देखिए यहाँ पर अगर आप चीटिंग करते हैं तो खुद के साथ करेंगे, तो यहाँ आपको खुद ही ईमानदारी के साथ आपका जो राइट होता है उसे राइट करिए और अगर आपका रॉन्ग हो जाता है वो आंसर तो वहाँ पर आप उसको रॉन्ग करिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन, चंद्रगुप्त मौर्य ने सिकंदर के किस सेनापति को परास्त किया था? चंद्रगुप्त मौर्य ने सिकंदर के किस सेनापति को परास्त किया था? ऑप्शन है पुष्यमित्र शुंग, बिंबिसार, सेल्यूकस निकेटर और मैगनिस्थीज। तो बिल्कुल आपको केवल पाँच या छह सेकंड जो हैं वो दिए जाएंगे और आप ईमानदारी से अपने आंसर लगाइए और नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। तो आपने लगा लिया होगा, इसका आंसर होगा सेल्यूकस निकेटर। क्वेश्चन टू, मौर्य काल में शासन की सबसे महत्वपूर्ण इकाई किसे माना जाता था? मौर्य काल में शासन की सबसे महत्वपूर्ण इकाई किसे माना जाता था? ऑप्शन है ग्राम, मंत्रिपरिषद, लोकदल या इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर होगा मंत्री परिषद। क्वेश्चन नंबर थ्री, मैगनिस्थीज ने कौन सी पुस्तक की रचना की? रत्नावली, इंडिका, प्रियदर्शनी या कादम्बरी? तो इसका सही आंसर होगा इंडिका। आई होप सभी का आंसर जो है वो सही रहा होगा। क्वेश्चन फोर, राजसमंद जिले में स्थित कौन सा गांव बनास या आहर संस्कृति का एक महत्वपूर्ण स्थल है? चंद्रावती, पचमता गांव, बालाथल स्थल या इनमें से कोई नहीं। तो सोचिए आपका सही आंसर।
तो इसका सही आंसर होगा पचमता गाँव। नेक्स्ट है क्वेश्चन फाइव, अमरावती नामक श्वेत पाषाण निर्मित स्तूप किस नदी के किनारे स्थित है? ऑप्शन है सिंधु नदी के किनारे, कृष्णा नदी के किनारे, दजला फरात नदी के किनारे या बेड़च नदी के किनारे। राइट आंसर इज कृष्णा नदी के किनारे। नेक्स्ट है, प्रारंभ में महाजनपद काल का सर्वाधिक शक्तिशाली राज्य कौन सा था? बहुत ही ध्यान से पढ़ना है। प्रारंभ में महाजनपद काल का सर्वाधिक शक्तिशाली राज्य कौन सा था? मथुरा, मगध, वज्जी या काशी? किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए, क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से पढ़ना है। तो इसका सही आंसर आपने लगाया होगा काशी। जिनका काशी है तो उनका राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन सेवन, बैराठ स्थल किस जनपद की राजधानी थी और यहाँ किस काल के अवशेष मिले हैं? ऑप्शन है मत्स्य जनपद की राजधानी ताम्रपाषाणकालीन अवशेष, मत्स्य जनपद की राजधानी महाभारतकालीन अवशेष, बैराठ की राजधानी महाभारतकालीन अवशेष या इनमें से कोई नहीं। तो एक एक क्वेश्चन जो है वो मैंने बहुत अच्छे तरीके से आपको समझाया भी है और उनके आंसर जो है वो भी बताए थे। राइट आंसर इज मत्स्य जनपद की राजधानी है और यहाँ से हमें महाभारतकालीन अवशेष मिले हैं। क्वेश्चन एट, काल के आधार पर वेदों को कितने भागों में बांटा गया है? वैदिक काल व अवैदिक काल, ऋग्वैदिक काल व वैदिक काल, पूर्व वैदिक काल व उत्तर वैदिक काल, वैदिक काल व उत्तर वैदिक काल। बहुत ही ध्यान से पढ़ना है क्योंकि छोटी सी गलती आपका आंसर गलत कर सकती है। तो इसका आंसर है काल के आधार पर वेदों को दो भागों में बांटते हैं, पूर्व वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। तो जिन बच्चों ने डी आंसर लगाया होगा तो वो क्यों गलत है? क्योंकि वैदिक काल वैदिक काल के अंदर ही इसे दो भागों में बांटा गया है, पूर्व वैदिक और उत्तर वैदिक। क्वेश्चन नाइन, घनानंद के बाद मगध का शासक कौन बना? घनानंद के बाद मगध का शासक कौन बना? अशोक, मगाधीरा, बिंदुसार या चंद्रगुप्त मौर्य? तो अगर आपको आंसर पता है तो आपने लगा ही लिया होगा। Right answer is Chandragupta Maurya.
किस महाजनपद का उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है? किस महाजनपद का उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है? सूरसेन, चैदी महाजनपद, मगध महाजनपद या कुरु? तो आपने इसका आंसर लगा लिया होगा। आंसर इज चैदी महाजनपद, जिसका उल्लेख हमें ऋग्वेद में मिलता है। नेक्स्ट, मौर्य वंश के किस शासक का नाम उसके अभिलेखों में देवनाम प्रियदर्शी भी मिलता है? ये तो किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। अशोक, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार या इनमें से कोई नहीं। फटाफट से अपना सही आंसर लगाइए। देखिए, एग्जाम हॉल में भी आपको इतना टाइम नहीं मिलता है सोचने का। अगर आपको पता है सही आंसर तो आप फटाफट उसका आंसर लगा लेंगे, अगर आपने अच्छे तरीके से याद किया है। आंसर इज अशोक. अजंता की गुफाएं किस नदी की घाटियों को काटकर बनाई गई हैं? ऑप्शन इज बागोरा नदी की घाटी, ताप्ती नदी की घाटी, दजला फरात नदी की घाटी या नर्मदा नदी की घाटी। तो इसका सही आंसर है बागोरा नदी की घाटी। नेक्स्ट है, उदयपुर के उत्तर पूरब में किस स्थल से खुदाई में एक टीले के रूप में आहड़ के समान अवशेष प्राप्त हुए हैं? उदयपुर के उत्तर पूरब में किस स्थल से खुदाई में एक टीले के रूप में आहड़ के समान अवशेष प्राप्त हुए हैं? बालाथल स्थल, बेड़च नदी के किनारे, गिलुंड सभ्यता या पंचमता गांव। तो इसका राइट आंसर है गिलुंड सभ्यता। उदयपुर के उत्तर पूरब में यहाँ से टीले के एक रूप में आहड़ के समान अवशेष प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट, सर्वप्रथम किस काल में बुद्ध की मानव मूर्तियां बनी थी? मौर्य काल में, सातवाहन काल में, कुषाण काल में या शुंग काल में? तो बुद्ध की जो मानव मूर्तियां थी वह किस काल में बनी थी? आंसर इज कुषाण काल। नेक्स्ट है क्वेश्चन, उत्तर वैदिक काल में कौन सा वेद नहीं लिखा गया? उत्तर वैदिक काल में कौन सा वेद नहीं लिखा गया? यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद या ऋग्वेद? उत्तर वैदिक काल में कौन सा वेद नहीं लिखा गया?
The right answer is Rigveda. Rigveda पूर्व वैदिक काल में लिखा गया, उसके बाद यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद ये सभी उत्तर वैदिक काल में लिखे गए। राजनीतिक दृष्टि से भारतीय इतिहास का स्वर्ण काल माना जाता है। राजनीतिक दृष्टि से भारतीय इतिहास का स्वर्ण काल माना जाता है मौर्य काल को, गुप्त काल को, कुषाण काल या मुगल काल। तो इनमें से किसे माना जाता है भारतीय इतिहास का स्वर्ण काल? राजनीतिक दृष्टि से, ठीक है, विशेष तौर पे याद रखना है, राजनीतिक दृष्टि से पूछा गया है। तो सही आंसर है इसका मौर्य काल। क्वेश्चन 17, उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों की सामाजिक और धार्मिक स्थिति कैसी थी? उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों की सामाजिक व धार्मिक स्थिति कैसी थी? दयनीय हो गई थी, पुरुषों के समान थी, पूजनीय माना जाता था या स्त्री प्रधान स्थिति थी? तो कैसी थी उत्तर वैदिक काल में? तो इसका आंसर होगा वैदिक काल में स्त्रियों की स्थिति अच्छी थी, उसके बाद उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों की स्थिति दयनीय हो गई थी। नेक्स्ट, कुषाणों में सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक कौन सा था? कुषाणों में सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक कौन सा था? कनिष्क, अश्वघोष, नागार्जुन या कुजुल कडफिसेस? तो आपने अपना आंसर लगा लिया होगा। इसका आंसर है कनिष्क। मेसोपोटामिया की सभ्यता किन नदियों के किनारे विकसित हुई? मेसोपोटामिया की सभ्यता किन नदियों के किनारे विकसित हुई? वांगो नदी के किनारे, नील नदी के किनारे, दजला व फरात नदियों के किनारे या उपरोक्त सभी? इसका आंसर है दजला व फरात नदियों के किनारे। वैदिक काल में व्यापारी वर्ग को क्या कह-, कहते थे? तो वैदिक काल में व्यापारी वर्ग को क्या कहते थे? वैश्य कहते थे, मुद्रक कहते थे, पणी कहते थे या संख्यक कहते थे? तो इसमें से आंसर जो है वो क्या होना चाहिए? वैदिक काल में व्यापारी वर्ग को क्या कहते थे?
तो आंसर होगा पणी। पणी कहा जाता था। क्वेश्चन 21, किसने कहा था कि भारतीयों को अनादिकाल में लोहे को गलाने की कला का ज्ञान रहा होगा? तो ये जो वर्डिंग है वो किनकी है? ऑप्शन निकोलस, मैगनेस्थीज, विल्सन या जेम्स टॉड। क्या निकोलस ने कहा था, मैगनेस्थीज ने कहा था, विल्सन ने कहा था या जेम्स टॉड ने कहा था? तो सही आंसर है विल्सन। नेक्स्ट है क्वेश्चन 22, कौन सा वेद चंपू शैली में लिखा गया है? कौन सा वेद चंपू शैली में लिखा गया है? यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद या ऋग्वेद? तो इन चारों में से कौन सा वेद है जो चंपू शैली में लिखा गया है? तो बहुत ही सुंदर तरीके से हमने पढ़ा था इस चीज को, इसीलिए मैंने आपको कहा था कि चैप्टर्स जो है वो उनको बहुत ध्यान से आप पढ़िए, क्योंकि इसी से यहाँ क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में पूछ लिए जाएँगे। आंसर है यजुर्वेद। यजुर्वेद चंपू शैली में लिखा गया है। बहुत ध्यान से आपने इसको सही किया होगा। नेक्स्ट है, दक्षिण भारत के मदुरै शहर में तमिल भाषा के साहित्य को क्या कहा जाता था? दक्षिण भारत की मदुरै शहर में तमिल भाषा के साहित्य को क्या कहा जाता था? निरुपम साहित्य, संगम साहित्य, अधिगम साहित्य या श्रृंग साहित्य? क्या कहा जाता था? क्या निरुपम साहित्य कहा जाता था दक्षिण भारत के मदुरै शहर में तमिल भाषा के साहित्य को? संगम साहित्य, अधिगम साहित्य या श्रृंग साहित्य? तो आपने कर लिया होगा। आंसर इज संगम साहित्य। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा नवरत्न चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में नहीं था? चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में नौ रत्न थे, अमर सिंह, बरुचि, बराहमिहिर या हरिषेण। तो इनमें से कौन सा नहीं था? नहीं पूछा है यहाँ। तो मैंने पूरे नौ नवरत्न जो हैं वो आपको बताए भी थे। आंसर इज हरिषेण। हरिषेण जो हैं वो गुप्तोत्तर काल के थे और चंद्रगुप्त द्वितीय जो हैं वो गुप्त काल के। ठीक है, तो ये तीनों जो हैं ऊपर के, ये इनके नवरत्नों में शामिल थे। नेक्स्ट है, सिंधु सरस्वती सभ्यता का कौन सा स्थल सर्वप्रथम दयाराम साहनी ने 1921 में खोजा गया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आएगा। फर्स्ट है हड़प्पा, सेकंड बालाथल, सी है चंद्रावती और डी है मोहनजोदड़ो।
तो इसका राइट आंसर होगा हड़प्पा, और जो कि सभी का आंसर सही होगा। नेक्स्ट है 26, भारतीय सामग्री के आयात से रोमन साम्राज्य का सोना बाहर जा रहा है, यह कथन किसका है? प्लिनी का, विल्सन का, निकोलस का या इनमें से कोई नहीं? आंसर इज प्लिनी का। नेक्स्ट, सम्राट अशोक ने धार्मिक नीति के लिए किस अधिकारी को नियुक्त किया? सम्राट अशोक ने धार्मिक नीति के लिए किस अधिकारी को नियुक्त किया? स्त्री महामात्रों को, चाणक्य को, धम्म महामात्रों को या इनमें से कोई नहीं? आंसर इज धम्म महामात्रों को। नेक्स्ट क्वेश्चन 28, गायत्री मंत्र की रचना किसने की? गायत्री मंत्र की रचना किसने की? ऋषि वशिष्ठ, ऋषि विश्वामित्र, सी है ऑप्शन भगवान गणेश या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या होगा? क्या ऋषि वशिष्ठ होगा या ऋषि विश्वामित्र होगा या भगवान गणेश या इनमें से कोई नहीं? तो आंसर होगा ऋषि विश्वामित्र। इन्होंने गायत्री मंत्र की रचना की थी। भारत कोरोमंडल के किन बंदरगाहों से दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों के साथ व्यापार करता था? भारत कोरोमंडल के किन बंदरगाहों से दक्षिणी पूर्वी एशियाओं के साथ व्यापार करता था? कोरोमंडल का मछलीपट्टनम, बंगाल का हुगली नदी का तट, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो आंसर होगा उपरोक्त दोनों, कोरोमंडल का मछलीपट्टनम और बंगाल का हुगली नदी का तट। यहाँ से वह व्यापार करता था। कौन? भारत। आज का अंतिम प्रश्न, वैदिक काल में व्यक्ति के जीवन के कुल कितने संस्कारों का वर्णन मिलता है? ऑप्शन ए बारह, ऑप्शन बी सोलह, ऑप्शन सी चौदह, ऑप्शन डी चार। तो आंसर क्या होगा इसका? सोलह। तो इसी तरीके से सिक्स क्लास की आपकी रिवीजन जो है वो इस टेस्ट के साथ पूरी होती है और नेक्स्ट जो टेस्ट आएगा वो आएगा आपका कंप्लीट सेवन्थ क्लास का। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.